नमस्कार न्यूज के एकलोटे फैमिली शो न्यूज की पाढ़शाला में आप सभी का बहुत स्वागत जो आपको बताएंगे कि पी-अम मोदी ने इंडिया को भारत कप किया क्योंकि चर्चा ये चल रहे न कि नरेंद्र मोदी ने तो आप भारत कर दिया भाई, इंडिया का क्या होगा, आज ही कर दिया क्या, मैं आपको वो exclusive कागस दिखाऊंगा जो आपको बताएंगे कि नरेंद्र मोदी ने ये काम कब से करना शुरू कर दिया था, इंडिया या भा प्लीट चैप्टर आपके लिए लेकर आया वो सबूद जिने देखकर आप भी इंडिया नहीं भारत बोलने लगेंगे आज वो भी आपको दिखाऊंगा 73 साल पहले जो 18 सितंबर को हुआ था वही नरेंद्र मोदी अब 18 सितंबर को संसत के विशेश सत्र में करने वाले हैं क्या आप पूछेंगे 73 साल पहले क्या हुआ था 18 सितंबर को आज मैं आपको पाटशाला में बताओ पीम मोदी से मिलने क्यों दिल्ली पहुचे योगी क्या बड़ा होने वाला है उसको लेकर हमारे पास क्या जानकारी आज आपको बताऊंगा अखिलेश का घर तोड़ने का फैसला कर चुके हैं क्या योगी आदितिनात इसका भी चैप्टर है और पाकिस्तान में बड़ा बबाल मचा है पीओ के भारत में मिलने जा रहा है क्या भारत आने को उतावली पाकिस्तानी भीड़ी क्या पाकिस्तान को तोड़ देगी आज इसका भी चैप्टर और आकिर में कोली कोली का नारा लगाते फैंस को गंबीर ने क्या असली अश्लील इशारा किया वाइरल वीडियो का सच भी बताऊंगा लेकिन पाटशाला शुरू करने से पहले दिन बर की बड़ी ख़बरों का रिवीजन उसके बाद पहला चालब बिहार के मुक्यमंत्री नितीश कुमार आज पटना युनिवरस्टी के कारिकरम के दौरान पैर फिसलने की वज़े से गिर गए जिसके बाद मौके पर मौझूद सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें संभाला नितीश कुमार शिक्षक दिवस के मौके पर युनिवरस्टी के वीलर सिनेट हाउस का उधाटन करने पहुचे थे इस दौरान परदा हटाने के लिए डोर खीशते वक्त उनका पैर फिसल गया और वो वहाँ पर गिर पड़े सनातन धर्मपर तमिलाडू के मुख्यमंत्री स्टैलिन के बेटे उधयनिदी स्टैलिन के बयान पर घमासान जारी है बयान के चोतरफा विरोध के बीच देश की 262 प्रतिष्टित हस्तियों सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को चिट्टी लिखी जिसमें सुप्रीम कोर्ट से इस मामले में स्वता संग्यान लेने की गुजारिश की गई चिट्टी लिखने वालों में हाई कोर्ट के पूर जजजेस के साथ ही ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल है चिट्टी में आशंका जताई गई है कि सनातन धर्म पर उदेनीदी स्टैलिंग का बयान समुदायों के बीच दुश्मनी और साम्प्रदाइक हिंसा भढ़का सकता अर्याना के करनाल में कॉंग्रेस की जिलास्तरिय बैठक के दौरान स्टेट ऑब्जर्वर्स की मौजूदगी में पूर्वी सीम भुपेंदर सिंग हुड़ा और रंदीप सिंग सुर्जेबाला के समर्थक आपस में बढ़का इस दौरान दोनों पक्षों में जमकर लाद भूसे चले काफी हंगामे के बाद दोनों गुटों को शांत कराया जासे जिसके बाद हुड़ा गुट के लोग मीटिंग में से चले गए लेकिन रंदीप सुर्जेबाला गुरुप के लोग गेस्टाउस के बाहर खड़े होकर नारे बाजी करते है हैदराबाद में आज भारी बारिश की वज़ा से जंजीवन अस्थवेस्थ हो गया चंद घंटों के अंदर इतनी बारिश हो गई कि निचले इलाकों में सड़के पानी में डूब गई बारी बारिश के अलर्ट को देखते वे हैदराबाद के सबी स्कूलों में पहले ही चुट्टी की गोश्णा कर दी गई थी ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम ने लोगों से बहुत जरूरी होने पर ही घरों से बाहर निकलने की अपिल की उत्राखंड के केदारनात में मंदाकनी नदी के किनारे सलफी लेने के चकर में एक शक्स को भारी दिखकत हो गई सलफी लेने के दौरान पैर पिसलने की बज़े से युवक नदी में गिर गया गनीमत ये रही कि नदी के तेज़ बहाव के बीच वो एक पत्थर से टिकर किसी तरह से बचा रहा जिसके बाद प्रशासन ने रेस्क्यो उपरेशन चलाया कई घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद रस्यों के सारे नदी में फसे युवक को बचा कर बाहर निकान लिया ICC World Cup 2023 के लिए टीम इंडिया का एलान हो गया है रोई शर्मा टीम की कप्तानी वाली 15 सदस्य टीम में केल राहुल को भी जगा मिली है भारत में होने वाले ICC World Cup की शुरुआत पांच अक्टूबर से होगी टोर्टनमेंट के पहले मैच में डिफेंडिंग चैंपिन इंग्लेंड और पिछले बार की रनर अप न्यूजिलेंड के बीच मुकाबला होगा वर्ल्ड कप का फाइनल 19 नवंबर को एहमदाबाद में खेला जाएगा वर्ल्ड कप में टीम इंडिया का पहला मैच 8 अक्टूबर को जन्नाई में आस्ट्रेलिया के खिलाफ होगा तो यह हो गया दिनबर का रिविजिन अप पाट शाला की पहली क्लास जिसमें आपको दिखाऊंगा वो एक्स्क्लूजिव कागज जो आपको बताएंगे कि मोदी ने इंडिया को भारत कब किया इंडिया या भारत पियम मोदी के बड़े फैसले की पूरी कहानिया आज आपके लिए लेकर आया हो आज पूरे देश में यही चर्चा चल रही है कि क्या देश का नाम बदलने जा रहा है और क्या देश को अब इंडिया नहीं सिर्फ और सिर्फ भारत ही कहा जाएगा विपक्ष भी हडबड़ा गया कि क्या प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी देश का नाम ही बदल देंगे और अगर इंडिया की जगा सिर्फ भारत नाम ही बुलाय जाएगा तो फिर विपक्ष ने जो इंडिया गड़बंदन मनाकर नरेंदर मोदी को हराने का प्लान बनाया था उससे तो विपक्ष के अर्मानों पर पानी फिर जाएगा लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी ने आज ही नहीं पहले से ही इंडिया की जगा भारत शब्द का इस्तमाल करना शुरू कर दिया जिसके बारे में किसी को पता भी नहीं था क्योंकि नरेंदर मोदी तो अपना काम करते है तो वो डॉक्यूमेंट्स आज आपको दिखाऊंगा एक्स्क्लूजिव डॉक्यूमेंट्स पार्ट शाला में जो आपको बताएंगे कि भाई आज प्रेजडेंट ने जो नियोता भेजा उसमें नहीं उसके पहले से नरेंदर मोदी ने क्या किया है हमारे पास एक्स्क्लूजिव डीटेल्स और एक्स्क्लूजिव तस्वीरें हैं जो ये दिखाती हैं कि इंडिया की जगा पर PM मोदी भारत नाम को इंटरनेशनल लेबल पर पहले से ही प्रमोट कर रहे हैं ये तस्वीर तो आपने देखी होगी आज कई न्यूस चैनल पर थोड़ी देर में मैं आपको वो एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज दिखाऊंगा जो किसी चैनल पर नहीं है लेकिन आज जो नई चर्चा शुरू हुई वो इसलिए हुई क्योंकि G20 के डिनर के कुछ इंविटेशन कार्ड साब आए इन इंविटेशन कार्ड में प्रेजिडेंट आफ इंडिया की जगा पर प्रेजिडेंट आफ भारत लिखा है जो आप तस्वीर में देख रहे हैं इसके बाद से ही हर जगा कहा जाने लगा कि इंडिया को अब भारत ही कहा जाएगा क्या इन बातों में इसलिए भी दम दिखा क्योंकि सरकार के तवाम मंत्रियों और BJP के लोग सोशल मीडिया पर G20 के डिनर के लिए इंविटेशन कार्ड जो आया उसको तुरन दिखाने लगे इसे भारत के गर्व से जोड़ने लगे जैसे केंद्रिय मंत्री धर्मेंदर प्रदान ने इंविटेशन कार्ड दिखाया उसमें भी राशपती द्रौपधी मुर्मू को प्रेज़डेंट ओफ इंडिया की जगा प्रेज़डेंट ओफ भारत लिकाया था इस पोस्ट के साथ ही धर्मेंदर प्रदान ने हैश्टेग किया हैश्टेग प्रेजडेंट ओफ भारत दूसरी तरफ भारत की G20 प्रेसिडेंसी के लिए सोशल मीडिया पर नया हैंडल लॉंच किया गया जिसे G20 भारत नाम दिया गया ये विपक्ष के लिए टोटल सर्प्राइज कर देने वाली इस्तिती है क्योंकि विपक्ष पहले से ही हैरान परिशान था कि भाई ये नरींदर मुदी ने विशेश सत्र किसलिय बुलाया और विशेश सत्र में पियम मुदी करने के आवाले ये किसी को पता नहीं चल ला था विशेश सत्र को लेकर अलग-अलग थिओरीज चलाए जा रही थी इस तरह के कई बिल आ सकते हैं किसी ने कहा कि भाई आपको याद होगा कि जो विशेश सत्र है किसी ने कहा कि one nation one election वो ओन ओई आने वाला है किसी ने कहा कि भाई महिला आरक्षन बिल आने जा रहा है कि ने कहा कि भाई अप तो ये तो यूशी सी पर बिल आने जा रहा है इसलिए सरकार ने विशेश सत्र बुलाया है अब इन थियोरी में ने थियोरी जुड़ गई कि इन देश के नाम से इंडिया जो है इसको हटाने का प्लान है क्या और इसलिए विशेश सत्रफ गुलाया जा रहा है विपक्ष कैसे हैरान परिशान है इसे आप देख भी लिजे कि सबसे पहले कॉंग्रेस नेता जहराम रमेश ने ट्वीट कर सवाल उठाया जहराम रमेश ने कहा कि राश्पती भवन ने 9 सितंबर को G20 के डिनर के लिए जो नियोता भेजा है उसमें प्रेजडेंट ओफ इंडिया की जबा प्रेजडेंट ओव भारत लिखा है अब समिदान के आर्टिकल वन को इस तरह पढ़ा जाएगा भारत जो की इंडिया था राज्यों का एक संग है लेकिन अब राज्यों का संग भी निशाने पर है नरेंद्र मोधी लगातार इतिहास से छेड़ चाड़ कर रहे हैं और देश को बांट रहे हैं कॉंग्रेस की तरफ से विपक्षी घडवन्दन के बाकी ने ताभी इसका विरोध करने लगे एक बार आप उनकी प्रतिक्रियाएं सुन लीजे फिर मैं आपको वो एक्स्क्लूजिव डॉक्यमेंट्स दिखाता हूँ जी टुएंटी लांचे एड़ना डिनाने ताथी लेखा आचे भारुत बोले अरे भारत तुम्रा बोली एक नोतु नोत्तु किया चे इंग्रीजी टे बोली इंडिया इंडियान कंस्टिटूशन हिंदी टे बोले भारुत का संग्भीदान अब इंडिया नाम लेने में भी कतरा रहे हैं किस बात का डर है भाई वी आर प्राउड टू पी इंडिया हमें गर्म है कि हम भारत के लोग है और आपको आज इंडिया का नाम लेने में जो है दिक्कत होड़ा है कहां कहां से नाम हटाईएगा कौन-कौन पन्ने सा नाम तो आपको लोग यही बुलाएंगे कि प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया ती राष्ट्रपदी भवन को त्याक करना चाहिए अभी इसी वाक्त क्योंकि ओ जो राष्ट्रपदी भवन वो भाईस्वाई के हाउस थे लौड आरुविंद पहले इका बस जिंदा थी माउन को त्याक करना चाहिए सब भरात बना दो सब खाली करा दो पहले ही और जुरूरत परतो गोला दागो और उड़ा दो अगर इतना यह नफ्रत है इंडिया नाम से कॉंग्रेस के लोग तो अलागी लेवल पर जाते है और अधीर जी तो अग्दम ही अलग कहरें कि राश्पती बवन पर गोला दाग दो उड़ा तो राश्पती बवन अगर अंग्रोजों की गुलामी की निशानी मिटा रहे अज़ा अभी नरेंद्र मोधी ने क्या किया न नहीं किया उन्होंने कुछ कहा भी नहीं है इंडिया क्या खतमी हो जाएगा सिर भारत रहे का कुछ नहीं बोला अभी लेकिन यह लोग इत हम अरे इंडिया हाटा दिया इंडिया हाटा दिया सब शुरू हो गया ay कांग्रेस का हाल तो यह कि इनके नेताओं को भारत माता की जय के नारहों से भी दिकत होने लगे। दरसल विपक्ष को समाजी में ने आ रहा कि वो पीम मोदी के नए दाओं का जवाब क्या दे इसलिए सब अलग-अलग बाते कर रहे हैं विपक्ष के वो नेता जिने लोग देश विरोधी सोच वाला बताते रहे हैं वो भी अब देश की एक्ता और विविधिता की बाते करने लग गए भाई जैसे जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्त जो कहती थी तिरंगा उठाने वाला नहीं मिलेगा उनको देश की अकंड़ता एक्ता की बाते याद आ रही है वो लिख रहे हैं कि भारत की विविधिता में एक्ता के मूलबूत सिद्धान के फ्रती बीजेपी की नापसंदगी एक निचले स्तर पर पहुंच गई हिंदुस्तान और इंडिया से लेकर भारत के कई नामों का महत्व गटा कर अब केवल भारत करना बीजेपी की संकीनता और असहिशनता को दर्शाता है जिनको अपना जंडा चाहिए है जम्मू कश्मीर के लिए जिनको जम्मू कश्मीर के लिए अपना समिदान चाहिए अलग से स्टेटस चाहिए वो बता रहें कि नए-नए भारत में सब एक रहना चाहिए, इंडिया ही होना चाहिए भारत की आजादी के बाद के इतियास में पहली बार प्रचंड बहुमत वाली कोई पार्टी पूरे देश को अपनी जागीर समझ रही है ये वो महबुबा मुफ्ती कह रही है, वो परिवार जम्मू कश्मीर के कह रहे हैं, जिन्होंने जम्मू कश्मीर को अपनी जागीर समझा अपने परिवारों का विकास किया जम्मू कश्मीर को छोड़ दिया वहां के युवा पत्थर पेकते रहे इनके घरवाले क्या करते रहे सब के सामने है वो आज बता रहे हैं कि जागीर क्या होता है आप खुश सोची ये बात है वो महभूबा मुफ्ती कर रहे हैं जो 378 अटाने पर कई बार देश विरोधी बयान दे चुकी जो यह दमकी दे चुकी है कि नहीं समझे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वाल देखें विपक्षी नेता इसलिए भी गुस से में क्योंकि उनके गड़बंदन का नाम इंडिया है अगर नामी बदल दिया गया तो देश का अधिकारिक नाम भारत हो जाएगा फिर दीरे दीरे इंडिया शब्द का इस्तमाल कम हो जाएगा अगर ऐसा हुआ तो विपक्षी दलों को बड़ा जटका लगेगा क्योंकि विपक्षी गड़बंदन ने सोची समझी रणनीती और सियासी फाइदे के लिए अपने गड़बंदन का नाम इंडिया रखा जिसके तहट देश के नाम पर अपने गड़बंदन का नाम रखकर लोगों को कन्क्यूज किया जाए और अजब देश का नाम बदलने की बात हो रही है तो फिर इंडिया गड़बंदन को परिशानी हो रही है इसलिए विपक्ष अब ये महौल बना रहा कि पीम मोदी उनके डर से देश का नाम बदलने माले है सुनिए आज इस पर अरविंद केजरिवाल ने क्या कहा फिर मैं आपको बताता हूँ कि नरेंद्र मोदी ने इंडिया को भारत किया कब इसलिए किया जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाए जिसका नाम इंडिया है तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 करूर लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइन्स ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया एलाइन्स बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो वैसे तो केजरिवाल जी जो कह रहे हैं उसमें लॉजिक कहीं से नजर नहीं आ रहा लेकिन वो बोलते बोलते ये भी बोल गए कि बीजेपी को लग रहा है कि इंडिया एलाइन्स बनने से इनके चार वोट कम हो जाएंगे मतलब वो खुदी मान रहे हैं कि इंडिया एलाइन्स बीजेपी के मातर चार वोट काट सकता है उससे जादा काट भी नहीं पाएगा लेकिन मैं आपको अब सारी बाते बताता हूँ वैसे आधिकारिक तौर पर महत्वपूर्ण मंच पाए इंडिया की जगा भारत का इस्तेमाल किये जाने की बात आज की है ही नहीं जिसे आज हो रहा ने कि भाई आज राज़पती ने इंविटेशन वेजा तो उसमें इंडिया की जगा प्रेजिडेंट ऑभ भारत कर दिया मैं अब आपको पाटशाला में वो एक्स्क्लूजिव दस्तावेज दिखाता हूँ जो आपको बताएंगे कि बिना किसी शोर के बिना किसी राजनीती के सरकार पहले से ही अंतराश्य मंच तक पर इंडिया की जगा भारत नाम को प्रमोट कर रही ऑलरीड़ी अगस्त की तस्वीरें आपको दिखा रहा हूँ अगस्त के डॉक्युमेंट्स अगस्त के महिने में जब पीम मोदी ब्रिक्स सम्मिलन के लिए साउथ अफरीका गए और उसके बाद ग्रीस के दौरे पर गए थे तो पीम मोदी के कारिक्रम में साफ साफ लिखा था प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत मैं आपको तस्वीर दिखाता हूँ जरा यहां डालिए यह आपको डॉक्यमेंट्स दिखा रहा हूँ लोग सोच रहे आज कर दिया नरेंद्र मोदी ने हंगामा हो रहा है प्रेजडेंट ऑफ भारत कर दिया यह तस्वीर जरा जूम करके दिखाईए लोगों को और यहां अगर आप देखेंगे इसमें लिखा है विजिट आफ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत श्री नरेंद्र मोदी टू साउथ अफरीका एंड ग्रीस ऑगस्ट 22-25 2023 फंक्शन नोट्स यहां अगर आप देखेंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत अल्रेडी लिखा हुआ है भाई यह अगस्त महिने के कारेकरम का आपको दिखा रहा ह मतलब यह आज की चीज नहीं है यह प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत पहले से चल रहा है और यह सरकार पहले कड़ चुकी भाई और बिना किसी ऐसे कोई हंगामा नहीं मचाया कि भाई देखो हमने कड़ दिया भारत कड़ दिया भाई वहां इंटरनेशनल मंच पर भी पूर्ण जगों पर अब किस तरह से इसको प्रमोट कर रही है जी ट्वेंटी के लिए जो आइकार्ड भी जारी हुए है उनमें भारत ओफिशल लिखा है यह आपको आइकार्ड की तस्वीर दिखा रहा है उसका निचला इससा उपर जिस भी अधिकारी का था उसका हमने फ सितंबर को आजियान सम्मिट के लिए जाने वाले हैं उसके इंविटेशन में भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिखा है इसको भी यहां डालिए मैं आपको दिखाता हूँ जरा इस तस्वीर को देखिए यहां भी अगर आप देखेंगे और यह तो जो कारिक्रम होने व यहां जूम करके दिखाए यह क्या लिखा है प्राइम मिनिस्टर ऑभारत लिखा है कि नहीं लिखा है तो सरकार अपने कई कारिक्रमों में अब भारत का इस्तिमाल कर रही है और अगस्त के महिने में भी कर रही थी मतलब पहले से यह चल रहा था लोगों ने हंगामा मचा या कि आज अचानक कर दिया ये समझ में नहीं आ रहा कि विरोध किस बात का हो रहा है क्योंकि आप देखें कि सम्मिधान में इंडिया और भारत दोनों लिखा है सम्मिधान के अनुछेद एक में कहा गया है कि इंडिया देट इस भारत ये part one the union and its territory में name and territory of the union इंडिया देट इस भारत shall be a union of states ये लिखा हुआ है तो अगर इंडिया देट इस भारत लिखा है मतलब इंडिया जो की भारत है तो प्राइम मिनिस्टर आप भारत क्यों नहीं हो सकता भाई प्रेजिडेंट ओव भारत क्यों नहीं हो सकता भाई जब सम्मिदान में इंडिया और भारत दोनों का जिक्र है सम्मिदान की प्रस्तामना में लिखा है We the people of India और हिंदी में अगर सम्मिदान को आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर लिखा है हम भारत के लोग क्या वहाँ लिखा है हम इंडिया के लोग तो जब इंग्लिश में लिख रहे हैं तो वहाँ लिख रहे हैं We the people of India हिंदी में लिख रहे हैं भारत के लोग लिख रहे हैं तो इंडिया और भारत दोनों इस्तिमाल हो रहा की नहीं हो रहा है तो विपक्ष को ये बात समझनी होगी कि देश के अंग्रेजी नाम को अटा कर उसे इंडिया किये जाने की बात पहली बार नहीं हो रही ये भी समझिये और अगर भारत प्राइम मिनिस्टर और भारत लिख दिया प्रेजिडेंट और भारत लिख दिया भारत ओफिशल लिख दिया तो कोई पाप नहीं कर दिया कोई समिधान का उलंगन नहीं कर दिया इंडिया और भारत दोनों समिधान में लिखके हुए लेकिन यह मांग कब से हो रही है आप देखे 2012 में खुद कॉंग्रेस के सांसर शांताराम नाइक ने प्राइवेट बिल पेश किया था इसमें उन्होंने समिधान से इंडिया शब्ध हटाने का प्रस्ताव रखा था तब शांताराम नाइक ने कहा था कि हम अपने देश के लिए भारत माता की जै के नारे लगाते हैं इंडिया की जै नहीं बोलते हैं इसी तरह साल 2014 में सांसर के तोर पर योगी आदितिनाद ने भी संसर में प्राइवेट बिल पेश किया था इसमें उन्होंने समिदान के आर्टिकल वन में संशोधन की मांग रखते हुए ये प्रस्ताव रखा था कि समिदान में इंडिया दैटिस भारत की जगा इंडिया दैटिस हिंदुस्तान होना चाहिए इससे पहले 5 मार्स 2010 को भी योगी आदितिनाद ने इसी तरह का बिल पेश किया था लेकिन उस पर बहस नहीं हो पाई हाली में जो मौनसून सत्र हुआ उसमें भी बीजेपी के राजसभा सांसद नरेश बंसल ने कहा था कि समिदान से इंडिया शब्त को हटा देना चाहिए क्योंकि ये गुलामी का प्रतीक है अभी कुछ दिन पहले RSSS प्रमुक मोहन भागवत ने भी कहा था कि हमारे देश का नाम भारत सदियों से रहा है भाषा चाहे जो रही हो लेकिन देश का नाम एक ही रहा है इसलिए इंडिया नाम की जगा भारत का ही प्रयूक करना चाहिए सुनिये मोहन भागवत ने कुछ दिन पहले क्या का उसका मां भारत है दुनिया में कही भी जाए गवो आरभी रहा है तो हम बोले पर लिखेने के सरवतृ भारत मेरें, किसी को सब्चारी नहीं आए, सिंदा ज़ाए, उसको जुर्णे चर्थ पोआए, हमको जुर्णे रिये है, हमको ऑंजानिया, हम अपने आपने सब्सार के सब्सादों, आज दुएक को हमारें दुएके भंदन. तो दिक्कत भारत शब्द से नहीं है दिक्कत यह कि नरेंद्र मोदी यह क्यों कर रहे हैं संग ने कह दिया फलाना डिमकाना यह सब दिक्कत है क्योंकि जो मोदी कह दें उसका तो विरोध करना है कल वो मोदी कह देंगे कि सांस लेना अच्छी चीज़ है तो ये लोग सांस लेने का भी विरोध कर दें इसाब सांस रोक के बैट जाओ भाई मोदी जी ने कह दिया सांस लेने अच्छे जा इंडिया शब्द को लेकर कई लोगों के अंदर ये सोच है कि ये शब्द गुलामी की मानसिक्ता का प्रतीक है क्योंकि ये नाम विदेशियों का दिया हुआ नाम बीजेपी के एक सांस रोक हरनाथ यादव ने तो ये दावा कर दिया कि भारतियों को अंग्रेज जाहिल मानते थे इसलिए वो अब शब्द के तौर पर इंडिया और इंडियन शब्द का इस्तमाल करते थे एक बार बीजेपी सांसद को सुनिये इंडिया शब्द और भारत नाम का क्या इतिहास है आज मैं आपको ये भी बताने वाला लेकिन उससे पहले एक सच ये भी है कि देश का नाम बदलने की मांग बहुत पुरानी और ये बात सुप्रीम कोर्ट तक जा चुकी मार्स 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने देश का नाम इंडिया की जगा सिर्फ भारत रखने की मांग वाली आचिका को खारज कर दिया थे उस समय तकालीन चीफ जस्टिस टीयस ठाकुर ने कहा था भारत और इंडिया आप भारत बुलाना चाते है भारत बुलाईए अगर कोई इंडिया कहना चाता है तो उसे इंडिया कहने दीजिए चार साल बाद जून 2020 में फिर से सुप्रीम कोट में ऐसी ही आचिका दायर हुई सुप्रीम कोट ने इस आचिका को भी खारज कर दिया तब तीन सदसी बेंच ने इस आचिका को केंदर के पास भेज दिया था और इस पर फैसला लेने को कहा था, मतलब केंद्र चाहे तो फैसला ले सकता है और अगर भारत का प्राइम मिनिस्टर हो या इंडिया का प्राइम मिनिस्टर हो दोनों में कोई दिक्कत नहीं क्योंकि इंडिया और भारत दोनों का जिक्र है सम्विदान में लेकिन नरेंद्र मोधी चा रहे हैं कि भारत का प्रचलन बढ़े, भारत का इस्तमाल बढ़े, सरकारी कारकरों में दूसरी जगा बस हो गया भी रोज शुरू देश के नाम को सिर्फ भारत रखने की अटकलों के बीच सूतरों से खबर ये भी है, कि मोधी सरकार संसत के विशेश सत्र में इससे जुड़ा एक प्रस्ताव ला सकती है केंद्रिय मंत्री के बयानों से भी संकेत मिल रहे हैं कि सरकार इस पर प्रस्ताव ला सकती है हाला कि नाम बदलने के लिए समिदान में संशोधन किया जाना पड़ेगा या नहीं किया जाना पड़ेगा, ये अभी साफ नहीं है एक बार केंद्रिय मंत्रियों को सुनिए, उनके बयानों से कुछ संकेत मिल रहे हैं फिर आपको आगे इसके बारे में बताते हैं प्राइरिटी में ले आया, देश उनके इसके लिए बहुत खूस होगा ये मेरा पूरा विश्वास है, देश में इस सारे हम जो कहते हैं कि हमको दासत्तों की मानसिक्ता से बहार आना है देश का जो नाम भारत है, वो हमने नहीं रखा हमारे पूर्वजों द्वारा दिया गया नाम है अगर विश्णू पुरान पढ़ें, तो विश्णू पुरान में ये श्लोक है मतलब ये हजारों साल पहले विश्णू पुरान में लिखा गया श्लोक है इसी बीच असम के मुख्यमंतरी हिमंत विस्व सर्मा जिनोंने विपल्ष के इंडिया गडबंदन का नाम रखते ही अपने बायों से इंडिया की जगा भारत शब्द कर लिया था अब उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर रिपब्लिक और भारत लिखा है हिमंत विस्व सर्मा ने कहा कि हमारा देश भारत था भारत रहेगा असम के सीम ने पूछा कि राहूल गांधी को बताना चाहिए कि उन्होंने अपनी यात्रा का डाम भारत जोडो यात्रा क्यों रखा था अगर इतनी दिक्कत इंडिया जोडो यात्रा क्यों नहीं रखा अच्छा जब आपको लगता है कि मेरा भी डाल रुटी पकने ओला है तो आप नाम भारत जोडो ले लेता है और जब आपको लगता है कि हमारा डाल रुटी पकने ओला नहीं है तब आप इंडिया हो जाते है तो हमारा बात क्लियर है हम भारत था, भारत है और भारत रहेगा बड़े बड़े लोग भी इस बात का समर्थन कर रहे हैं कि हमारे देश को भारत ही बुलाए जाना चाहिए जैसे पूर्व क्रिकेटर विरेंद्र सहवाग ने तो कह दिया और हमारे मूल नाम भारत को आधिकारिक तोर पर वापस पाने में बहुत समय लग गया मैं BCCI और जैशा से ये सुनिश्चित करने के लिए आगरे करता हूँ कि इस वर्ल्ड कप में हमारे खिलाडियों की जर्सी पर भारत लिखा विरेंद्र सहवाग ने तो खुल कर इसका समरतन किया लेकिन हमिताब बच्चन ने एक ट्वीट की एक लाइन में अपना मेसेज क्लियर कर दिया बच्चन साब ने लिखा कि भारत माता की जै एतने में काम हो गया लेकिन ये सारी बाते तो चल रही इनका जिकर भी हो रहा है पर सवाल इस बात का है कि क्या ये भारत नाम समिदान में कैसे आया कहां से आया ये भारत नाम का इतियास क्या है पाटशाला में अब भारत का नाम इंडिया कैसे हुआ इस पर हिस्ट्री का कम्प्लीट चैप्टर बताता हूँ चोहतर साल पहले जो हुआ वही मोदी के 18 सितंबर को करने जा रहे हैं इसका जवाब भी मिलेगा अंग्रेजों के भारत आने से पहले कोई भी इंडिया नाम के शब्द को जानता तक नहीं था इस देश को सिर्फ भारत और हिंडुस्तान जैसे नामों से जाना जाता था अंग्रेजों के आने से पहले हमारे इतिहास और पौराणिक ग्रंतों में सिर्फ भारत शब्द का लेक मिलता है भारत पौराणिक यूग में भारत नाम के कई व्यक्ति भी हुए जैसे दशरत पुत्र भारत, शकुंतला पुत्र भारत, भारत मुनी, राजश्री भारत और मगद राज इंद्र द्यूमन के दरबार में भी एक भारत रिशी थी आज आपको पौराणिक साक्षियों की मदद से बताता हूँ कि भारत का नाम भारत कैसे पड़ा इसे लेकर हमारे शास्त्रों में क्या कहानिया मिलती है दरसल पौराणिक यूग की मानिता के अनुसार महाभारत में हस्तिनापुर के महाराजा दुश्यंत और शकुंतला के पुत्र भारत के नाम पर ही देश का नाम भारत रखा रहे हमारे सिलेबस की कई किताबों में यही कानी पढ़ाई जाती आज से 1600 साल पहले महाकवी कालिदास के महाकाव अभिग्यान शकुनतलम में भी भारत शब्द का पूरा उल्लेख मिलता है इसके लावा सबसे प्रचलित मान्यता के अनुसार दशरत पुत्रो श्रिराम के छोटे भाई भारत के नाम पर भी इस देश का नाम भारत मिलने का प्रसंग मिलता है जैन परंपरा में भी भारत के नाम के साक्षे मौजूद है यह माना जाता है कि पहले जैन तिर्थंकर बगवान रिशब देव के बड़े पुत्र महायोगी भारत के नाम पर इस देश का नाम भारतवर्ष पड़ा संस्कृत में भारतवर्ष का अर्थ होता है, इलाका, बटवारा, हिस्सा भी होता है यानि आप इतिहास को उठा कर देखें तो आपको भारत, भारत, भारतवर्ष का जिकर मिलता है इंडिया का जिकर नहीं मिलता है लेकिन सबसे जादा चर्चित नाम इंडिया इसलिए रहा क्योंकि 200 साल की लंबी गुलामी की बज़े से ये इंडिया शब्द अपनाना पड़ा और दूसरी वज़ा ये रही कि आजादी के बाद दुनिया के दूसरे देशों में भारत की पहचान इंडिया के रूप में बन चुकी थी इसलिए भी इंडिया शब्द आगे बढ़ गया और भारत सीमित हो गया आज आपको ये भी जानना चाहिए कि हमारे पौराने ग्रंतों और शास्त्रों में भारत शब्द को किस पवित्रता और सब्मान के साथ बोला जाता है आज आपको कुछ लोकों की मदद से भारत शब्द के बारे में नई जानकारी देता है जैसे विश्णू पुरान के एक शलोक में कहा गया है जिसका अर्थ है देवता गीत गाते हैं कि स्वर्ग और अपवर्ग की मार्ग भूत भारत भूमी के भाग में जन्में लोग देवताओं की अपेक्षा भी अधिक धन्ने है यानि भारत वो स्थाने जहां पर मानव जन्म पाना देवत्व पद प्राप्त करने से भी बढ़का है ये विश्नु पुराण में लिखा है कि भारत में पैदा होना भागवान से जो देव होते हैं उनसे भी बैतर स्थिती इंडिया नहीं लिखा है भाई विश्नु पुराण के एक और श्लोक में कहा गया है कि उत्तरम यत समुद्रस्य हिमाद्रेश्च एव दक्षणं वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतती जो समुद्र के उत्तर में है और हिमाले के दक्षण में है उस देश का नाम भारत है और उसमें रहने वाले लोग भारती हैं यहां भी इंडिया नहीं है इसी तरह ब्रेस्पती आगम में लिखा गया है हिमाले परवत से शुरू होकर हिंद महासागर तक फैला हुआ यह इश्वर निर्मित देश है जिसे हिंदू स्थान कहते है मतलब भगवान ने इसे बनाया है यह कहा जाता है और इसे हिंदू स्थान कहते हैं इंडिया यहां भी नहीं है यह इंडिया अंग्रेज लेकर आये भाई पिछले साल बजट सत्र के दौरान पीम मोदी ने भी भारत शब्द की महिमा बताते हुए विश्णु पुराण का यही श्लोग सुनाया था तब पहली बार यह चर्चा शुरू हुई थी कि पीम मोदी मन में इंडिया की जगा भारशब्द के इस्तिमाल की इच्छा रख रहें क्या सुनिए वो इससा हमारे हाँ विश्णु पुराण में कहा गया है यह किसी बाजववाले ने नहीं लिखा है विश्णु पुराण में कहा गया है उत्तरम यत समुदर्श्य हिमादरेश्चे वदक्षणम वर्सतत भारतम नाम भारती यत्रसंतती ही यानि समुद्र के उत्तर में और हिमादरे के दक्षिन में जो देश है उसे भारत कहते हैं तता उनकी संतानों को मारती कहते हैं लेकिन जो लोग सनातन को ही मिटाने की बाते कर रहे हों वो क्या विश्णु पुरान समझेंगे, वो क्या पुरानी बातों को समझेंगे प्राचीन काल में भारत भूमी के अलग-अलग नाम भी रहे और उने से एक भी नाम इंडिया नहीं था आज आपको भारत के कुछ और नाम बताता हूँ जिने आप इंडिया के दौर में भूल गए होंगे और इन नामों में अगर आप गौर करेंगे कहीं भी आपको इंडिया नहीं मिलेगा जैसे आपने सुना होगा जंबू द्वीप ये भी इस्तमाल होता है भारत के लिए भारत खंड ये भी इस्तमाल होता है इसके लागर आप देखेंगे हिम वर्ष कई जगों पर इसका जिक्र मिलता है अजनाब वर्ष ये भी पुरानों में दूसरी जगों पर इसका जिक्र मिलता है भारत वर्ष का जिक्र मिलता है भारत वर्ष इसके लावा आर्या वर्थ इसका जिक्र मिलता है हिंद का जिक्र मिलता है और इसके साथ साथ हिंदुस्तान का जिक्र मिलता है लेकिन किसका जिक्र नहीं मिलता वो है इंडिया अगर आपने ध्यान दिया होगा कि इन में से बहुत सारे नाम आपने पूजा पाट के दौरान सुने होंगे पूजा करवाने के दौरान पंडी जी आपसे आपका नाम और गोतर का नाम बोलवाते हैं इसी समय एक शलोग भी बोला जाता है जिसमें जम्बू दूईपे, भरत खंडे, आर्या वर्त, देशांतर गते बोला जाता है इसके बाद ही किसी का नाम और गोतर का नाम का उच्चारण करवाया जाता है इन शब्दों के माद्यम से ये बताया जाता है कि आपका स्थान क्याँ आप कहां के निवासि हैं आसान और सरल भाशा में कहूं तो आपका address बताया जाता है इसमें कहीं इंडिया नहीं आता अंग्रेजों के आने से पहले देश की पहचान भारत और हिंदुस्तान जैसे नामों से ही थी लेकिन दीरे दीरे अंग्रेजी संस्कृती का दबाव और आजादी के बाद अंतराश्य स्तर पर भारत की पहचान इंडिया के रूप में स्थापित होती चलेगी लेकिन ऐसा पहली बार नहीं है जब देश में इंडिया की जगा सिर्फ भारत के इस्तिमाल के लिए महौल बन दा है 1947 के बाद भी समिधान सभा में इस बदलाव की कोशिश की गई अब आप देखिए 1947 में आजादी के बाद भारत का समिधान बनाने के लिए समिधान सभा बनाई गई समिधान सभा ने जब मसौदा तयार किया तो इस पर देश के नाम को लेकर तीकी बहस हुई उस दौराण ये बहस 17 और 18 सितंबर को हुई आप डेट देख रहे हैं नरेंद्र मोदी ने संसत का विशेश सत्र का बुलाया 18 सितंबर 1949 में जो बहस हुई नाम को लेकर वो भी कब हुई 17 और 18 सितंबर को बहस की शुरुआ समिधान सभा के सदस से हुई कामत ने की उन्होंने अंबेटकर समीती के उस मसौदे पर आपत्ती जताई जिसमें देश के दो नाम थे इंडिया और भारत कामत ने अनुचेद एक में संशोधन का प्रस्ताव रखा अनुचेद एक के मुताबिक इंडिया दैटिस भारत माना गया है कामत ने प्रस्ताव दिया कि देश का एक ही नाम होना चाहिए और उन्होंने हिंदुस्तान, हिंद, भारत भूमी और भारत वर्ष जैसे नाम सुझाए नाम को लेकर आपत्ती जताने वालों में कामत अकेला नाम नहीं थे कॉंग्रेस के नेता और पूर स्वतंतरता सेनानी सेट गोविन दास ने भी इसका विरोध किया उन्होंने का कि इंडिया यानी भारत किसी देश के नाम के लिए अच्छा शब नहीं है भारत को विदेशों में इंडिया के नाम से भी जाना जाता है सेट गोविन दास ने समिदान सभा की बहस के दौरान ये कहा कि पुराणों से लेकर महाभारत तक भारत का जिक्र किया गया इसके लावा चीनी यात्री हुए इंसांग के लेखों का हवाला भी दिया गया कि देश का मूल नाम तो भारती है इस बहस के दौरान महात्मा गांधी का जिक्र करते वे कहा गया कि पूरे देश ने आजादी की लड़ाई किस नारे से लड़ी भारत माता की जैके नारे से लड़ी इंडिया की जैके नारे थोड़ी लग रहे थे इसलिए देश का नाम भारत ही होना चाहिए बहस के दौरान आंद्रप्रदेश से समिधान सभा के सदर से केवी राउ ने भी दो नाम पर आपपती ज़ता उन्होंने तो ये तक सुझाव दिया कि चुकी सिंद नदी पाकिस्तान में इसले इसका नाम हिंदुस्तान होना चाहिए कमला पती त्रिपाटी और हर गोविंद पंद जैसे बड़े नेताओं ने भी देश का नाम सिर्व भारत ही रखे जाने का समर्थन किया उस दिन इस बात को लेकर कमला पती त्रिपाटी और डॉक्टर बियार अम्बेटकर की बीच टीकी बहस भी हुई त्रिपाटी ने कहा था कि देश हजारों साल तक गुलामी में था अब इस आजाद देश को अपना नाम फिर से हासिल होना चाहिए तब ही अम्बेटकर ने उन्हें टोकते वे कह दिया कि क्या ये सब जरूरी है हाला कि ये सारी बहस का कुछ खास नतीजा निकला नहीं और जब संशोधन के लिए वोटिंग होई तो ये सारे प्रस्ताव गिर गए और आकिर में अनुचेद एक ही बरकरार रहा और उसे अनुचेद एक में इंडिया भारत बना रहा यानि इंडिया और भारत आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया भी हो सकते हैं आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत भी हो सकते हैं लेकिन चुकि नरेंद्र मोदी ने प्रैमिनिस्टर अफ भारत कह दिया प्रेजिडेंट अफ भारत कह दिया लग गई आग जो अब तक चला आ रहा है इसलिए हम गवर्मेंट आफ इंडिया और भारत सरकार दोनों लिखते हैं भाई 18 सितंबर 1949 को देश का नाम इंडिया की जगा भारत को लेकर तीकी बहस होई थी अब ठीक 14 साल बाद एक बार ये चर्चा फिर शुरू हो सकती है कि 18 सितंबर 2023 को मोदी सरकार क्या इसे लेकर प्रस्ताव आ सकती है अगर ऐसा हुआ तो इस बार भी संसद में जोरदार बहस होगी और ये तारीख 18 सितंबर एक बार फिर दोहराई जाएगी पूरे देश में इस बात की चर्चा चल रही है कि क्या मोदी सरकार इंडिया के जगा भारत का नाम सिर्व भारत रखने का प्रस्ताव लाईगी में इंडिया और भारत दोनों को मानेता है अब अगर केंद्र सरकार देश का नाम सिर्व भारत करना चाहेगी तो उसे अनुचेद संछोधन करने के लिए बिल लाना होगा इसके लिए अनुचेद 368 यानि समिडान को संशोधन करनेhöर्न करने लेकिन अनुचेद के लिए संसत का गणित भी आपको समझा देता हूं लोग सबा में 549 सदस हैं दो तिहाई के लिए नरेंदर मुदी सरकार को 356 सच चाहिए होंगे राजी सबा में 238 हैं वहां दो तिहाई के लिए 157 सच चाहिए होंगे यानि सिर्फ इस तरह से हो जाए कि नाम बदल जाए ये भी नहीं हो सकता और बहुत हद तक संबब है कि धीरे धीरे ये नाम जो है वो सरकारी विवस्था में जादा इस्तमाल हो इंडिया खतम ना हो जाए एकदम से बलकि भारत का इस्तमाल बढ़े इसको लेकर भी प्रस्ताव आ सकता है आज पूरे देश में इस बात की भी चर्चा है कि जब पीम नरेंद्र मोदी पिछले 9 सालों में गुलामी की कई निशानिया हटा चुके तो उन्हें इस बार भी ये इतिहासी काम कर ही देना चाहिए पिछले कुछ साल में पीम मोदी ने गुलामी की कई निशानिया मिठाई जैसे पहले दिल्ली में राजपत था लेकिन अब करता वेपत है पहले रेस कोर्स रोड था अब लोग कल्यान मार गए पहले नेवी के जंडे में सेंट जॉर्ज क्रॉस था अब नेवी के जंडे में सत्यमेव जैते है पहले जहां किंग जॉर्ज फिफ्थ की मूर्ती थी वहां आप सुबाश चंदर बोस की मूर्ती पीम मोदी की मजबूत इच्छा शक्ती पर पूरे देश को भरोसा है लेकिन तब तक आपको 18 सितंबर का इंदिजार करना होगा कि PM मोदी क्या फैसला लेते हैं क्या वो भारत का इस्तमाल बड़े लोग भारत जाधा इस्तमाल करें इसको वहवार में जाधा राएं ये चाहते हैं या वो इंडिया that is भारत में से इंडिया को ही अटा देना चाहते हैं और सिर्फ भारत रहे ये चाहते हैं ये भी जल्द साफ हो जाएगा लेकिन एक चीज अभी और साफ हो नहीं बाकि कि प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी और यूपी के मुख्यमंतरी योगी आदितनात की अभी विपक्ष इसी बात से कंफ्यूज है कि विशेश सत्र में पीम मोदी करने क्या वाले है विपक्ष को समझ में नहीं आ रहा कि क्या होने वाला है इसी बीच पीम मोदी की एक मीटिंग ने विपक्ष की दढ़कने और बड़ा दी पीम मोदी की ये मीटिंग यूपी के मोदी से मुकाबला करने से पहले योगी से यहां बिढ़ना होगा, यहां जीतकर दिखाना होगा और यह बिढ़न गोसी सीट पर हो गई, गोसी सीट का नतीजा अब 8 सितंबर को आएगा, लेकिन इस से पहले पीम मोदी और सीम योगी की मुलाकात से सस्पेंस बढ़ गया, कि अचानक योगी आतितना दिल्ली आकर पीम से मिले क्यों ऐसा क्या हुआ कि योगी अचानक पीम से मिलने के लिए दिल्ली आ गए लेकिन गोसी सीट पर वोटिंग के दिन ही सीम योगी का दिल्ली आकर पीम मोधी से मिलना इसका मतलब या इसका नतीजा ये नहीं निकालना चाहे कि घोसी सीट को लेकर कोई बेचानी है या यूपी को लेकर कोई बेचानी है क्योंकि पीम से योगी की मुलाकात का मकसद कुछ और ही निकल करा रहा है हमारे जो सोर्सेज हैं वो बता रहे हैं कि PM मोधी और CM योगी की ये मीटिंग आयोध्या को लेकर हुई है सूत्रों के मताबिक PM के साथ मीटिंग में मुख्यमंत्री योगी आधितिनाथ के साथ UP के शहरी विकास मंत्री A.K. शर्मा, आयोध्या के DM नितीश कुमार और कमिशनर गौरव दयाल भी मौजूद थे आयोध्या के कमिशनर गौरव दयाल और DM नितीश कुमार ने CM योगी के साथ मौजूद रह कर बैठक में राम मंदिर निर्मान की प्रगती की जानकारी दी इसके अलावा इस बैठक में आयोध्या के विजन डॉक्युमेंट 2047 को लेकर भी चर्चा की गई है। जिसमें आयोध्या का डेवलप्मेंट करके इसे वर्ल्ड क्लास शेर बनानी का प्लान है। इस बैठक में आयोध्या में केंद्र सरकार के सयोग से संचालित 30,000 करोड से जादा की परियोजनाओं की प्रगती के बारे में भी जानकारी दी जाएगी। क्या अगर नवंबर, दिसम्बर के एंड में चुना हुए तब तक आयोध्या राममंद्र के स्थिती में होगा, क्या उसके पहले बन कर तयार होगा, क्या इसको लेकर इसलिए चर्चा हो रही है क्या। अभी सब कयास हैं लेकिन कयास चल रहे हैं आज ही राम मंदर निर्माण की लिटेस्ट तस्वीर भी आ गई इसमें मंदर की नीव बन जाने के बाद ग्राउंड फ्लोर का निर्माण होते वे दिख रहा है इस निर्माण कारे से मंदर धीरे-धीरे आकार लेकता अब नजर आ रहा है भावे राम मंदर का पहला गुंबद भी लगबग तयार हो गया है रंग मंडप पर गुंबद को कारिगर अंतिम रूप दे रहे हैं चार अन्य गुंबद और एक शिकर बनाने का काम तेजी से चल रहा है और जल्दी ही उसे पूरा कर लिया जाएगा कहा जा रहा है मंदर का 60% काम पूरा कर लिया गया है ये कहा जा रहा है और माना जा रहा है कि दिसंबर तक राम मंदिर का निर्मान कारे पूरा हो जाएगा और जनवरी में प्राण प्रतिष्ठा का कारिक्रम होगा जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद जाएंगे और आज जो मीटिंग हुई है उसमें राम मंदिर के निर्मान कारे की प्रगती को लेकर समीक्षा हुई और आप यकीन मानिए कि इस समीक्षा के बाद अरली एलेक्शन्स पहले चुनापने को लेकर गहमा गहमी और बढ़ जाई लेकिन यूपी में योगी का प्लान है कि इस बार विपक्ष का पूरी तरह से सफाया कर दे और असी में से जादा से जादा सीर जीत ले और योगी को इस बात का भरूसा इसलिए है क्योंकि उन्हेंने दो बड़े मुद्वों पर डेलिवर किया है योगी का जो विश्वास है वो कहां से आ रहा है योगी का विश्वास जो है वो इस बात से आ रहा है कि उन्होंने दो काम उन्हें लगता है कि उन्होंने बहुत शांदार हुई। एक राम मंदर जिसका काम जो है वो तुफानी गती से चल रहा है, 60% पूरा हो गया है। और दूसरा कानून विवस्था वैसे और बहुत सारे काम है राज्य का विकास हो रहा है सब कुछ है लेकिन कानून विवस्था को लेकर योगी आदितिनात की बहुत तारीफ हो रही है कि अप राद में कमी आई है और माफिया राज जो है उसका अंत हुआ है तो ये दो ऐसे क जो योगी में confidence भर रहे हैं कि भाई वो जो है इंडिया गडवंदन अगर यूपी में आएगा नरेंदर मोधी को रोकने के लिए तो वो कर नहीं पाएगा आपको जुनवाता हूं अभी घोसी में चुना प्रचार के लिए योगी आतिरनात गए थे तो उन्होंने माफिया र देश में सरकारों ने भार्ती जंदा पार्टी ने कुट्पकी ये जो मातिया स्वा महराते ने आज भी इंपियर पर अपनी चांद की भी कमानते लिए ठाई देते हैं अब किसी घरीन का, किसी किसान का, किसी ध्यापारी की जनीन को पुई कपचा करने का तुसास नहीं कर सकता है क्योंकि अगर कपचा करेगा तो बोड़ मर्जबी तयाब रेखा है इंडिया घरबंदन की सबसे बड़ी टेंशन यूपी है क्योंकि यहाँ पर योगी इतने मस्बूत हैं कि दूर दूर तक कोई दिखता है इंडिया घरबंदन इसी बात से परिशान है कि यूपी के किले में कैसे जगा बनाई जाए क्योंकि यूपी को जीते बिना दिल्ली की कुरसी पर बैटना बहुत मुश्किल है राजनीती में कहा भी जाता है कि दिल्ली का रास्ता तो यूपी से ओकर जाता है लेकिन इस रास्ते पर योगी खड़े हैं और विपक्ष के लिए सबसे बड़ा ब्रेकर भी योगी ही बने हुए इंडिया गडबंधन का टेस्ट तो यूपी में शुरू भी हो चुका है जिन साथ सीटों पर आज उप्चुनाव की वोटिंग हुई उसमें से एक सीट यूपी की घोसी भी है जिन राज्यों में आज उप्चुनाव के लिए वोटिंग हुई उन सबी में इंडिया गडबंधन का टेस्ट होना है जैसे अगर आप देखेंगे कि कहां कहां पर ये सीटे हैं तो एक तो यूपी हो गया जहां पर एक सीट जो उप्चुनाव हुए है जो घोसी की सीट है और इनके नतीजे आठ तारी को आ भी जाएगे उत्तरा खंड यूपी जिसको कहते हैं वहां पर एक सीट है जारखंड में एक सीट है बंगाल में एक सीट है त्रिपुरा में दो सीट है दो सीट आती है और केरल में एक सीट है तो ये जो सीटे हैं यहाँ पर चुनाव हुआ है एक, दो, ती, चार, दो, छे, एक, साथ सीट है तोटन और इनमें सब में इंडिया गडबंदन क्या कर पाएगा उसको लेकर थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाएगा इसमें केरल और बंगाल दो ऐसे राज्ये हैं जहाँ पर इंडिया गडबंदन की पार्टियां एक दूसरे से फाइट कर रही है इंडिया गडबंदन मुंबई में मीटिंग से ये महौल बनाने में जुटा था कि गडबंदन एक जुट है उनके बीच में कोई टकराव नहीं और सब मिलकर बीजेपी के खिलाफ साजा उमीदवार होता रही है लेकिन सच यह है कि गडबंदन के भी स सीट शेरिंग का कोई फॉर्मूला अब तक बन नहीं पाए सीट शेरिंग तै करने की कोई डेडलाइन भी नहीं दी गई कहा जा रहा कि सीट शेरिंग की डेडलाइन ना होने की बज़र से ही ममता बेनरजी मुंबई मीटिंग में नाराज हो गई और इसलिए वो प्रेस कॉ नहीं बनी इंडिया गडवंदन की वो चार राज्य अगर आप देखेंगे एक है बंगाल यहां पर कह रहे हैं कि भाई सीट शेरिंग नहीं होगी लेफ्ट तो पहले ही कह दिया था जब वो बेंगलूरू में डिनर हो रहा था कि नहीं हम नहीं लड़ेंगे ममता के साथ मि यहां पर 42 सीट आती है 42 सीट इसके लावा आप केरल देख लीजे वहां पर मिलकर लड़ेने की बात नहीं बन पार यह sources कह रहे हैं वहां पर 20 सीट आती है लोग सबा की पंजाब में पहले ही मैंने आपको बताया था कि पंजाब कॉंग्रेस के जो निता है वो तो कह रहे है कि भाई इनका मूने देखना चाते है वहां पर 13 सीट आती है लोग सबा की और दिल्ली यहां को भी लेकर स्थिती सपष्ट नहीं है तो यह यहां पर 7 सीट है लोग सबा की यानि अगर आप इन 4 को ही मिला दीजिए तो 82 सीट बनती है अब यह नरेंद्र मोधी को हराने निक कर रहेंगे कि इसलें वो अपना सारा एजिंडा भूलकर इस पर मीटिंग कर रहा है कि विशेश सतर में क्या रणनीती हो यह अभी तक सस्पेंस बनावा आप तस्वीर देखिए यह तस्वीरे आई हैं जब मलिकार जुन खड़गे के घर पर विपक्ष के इंडिया गडबंदन के नेता बैट कर चर्चा कर रहे हैं कि मोदी जी क्या करने वाले हैं तुमको पता है तुमको पता है यह हुआ तो क्या विपक्ष अगर कुछ नहीं कर पाएगा तो समझी कि 2024 में उसके लिए कोई चांस ही नहीं है तूकि 82 सीट पर तो गडबंदन हो नहीं रहा यूपी की 80 सीट पर आप कुछ कर नहीं पाएंगे तो 160-162 सीट तो ऐसे ही चली गए यूपी में योगी आदितिनाद से हैं तो वो योगी आदितिनाद के फॉलोवर बढ़े तीस दिन में पीम मोदी के 6,32,000 फॉलोवर बढ़े और उसके बाद नाम सीम योगी आदितिनाद का है जिनके 2,66,000 फॉलोवर बढ़े उपर से खबरें ये भी चल रही है कि योगी आदितिनाद पूरा प्रयास कर रह कि चचु आप कहा बैठे हो उधर इधर आओ इस टाइप से तो इंडिया गडबंदन तूटेगा या उसके पहले जो साती है उनका घर तूटेगा ये तो वक्त बता देगा